नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है Education line में। दोस्तों RKSMB की SA-2 की जो एग्ज़ाम आपकी छः और 7 February को लगने वाली है, तो कक्षा 8वीं, कक्षा छठी, कक्षा सातवीं सभी के जो पेपर है वो सोल्व करा दिए जाएंगे आपको। तो यहाँ पे हम कक्षा 8वीं के लिए है सबसे पहले गणित का और हिंदी का और English का जो पेपर है वो यहाँ पे देखने वाले हैं कि आपका पेपर में कौन-कौन से प्रश्न आएंगे। इन्हीं में से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे, तो हम फटाफट इनको सॉल्यूशन कर लेते हैं। साथ ही साथ आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि ये जो पेपर है वो आपको हमारे ऐप से मिल जाएंगे। ऐप का लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए अपन स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले गणित का जो पेपर है वो सोल्व कर लेते हैं यहाँ पे। तो पहला क्वेश्चन दोस्तों वो आपको पूछा जा रहा है। तो पहला क्वेश्चन आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है कि zero point three G, zero point three two और नीचे है zero point two equal to Y आपको दिया गया है, ठीक है। बराबर में आपको zero point eight into two आपको दिया गया है जो कि इक्वेशन में दिख रहा है। तो अपन डायरेक्ट यहाँ पे सॉल्यूशन कर लेंगे इसको किस प्रकार से रहेगा। हमें तो क्या करना है, ओनली y की वैल्यू है वो फाइंड आउट करनी है। तो यहाँ पे देखिए, अगर मैं बात करूँ कि सभी बराबर में दिए गए हैं, सभी बराबर में है, इसका भी इक्वल टू लग रहा है, इसके भी इक्वल टू लग रहा है, इसके भी टू इक्वल टू लग रहा है, तो इसका मतलब है कि सबका मान बराबर होगा, ठीक है। सबका मान बराबर होगा तो मैं इसको ना करके इन दोनों को भी कर सकता हूँ, या इसको ना करके इससे भी मैं मान निकाल सकता हूँ, क्योंकि y बराबर में दिया हुआ है, ठीक है। तो बराबर की कंडीशन में ये चीज़ आपको फॉलो करने रहती है। तो यहाँ पे देखिए, अगर मैं इसको गुणा करता हूँ तो आठ दूनी क्या हो रहा है, सोलह आ रहा है मेरा, ठीक है। तो जीरो पॉइंट सोलह मेरा आंसर आ रहा है, तो जीरो पॉइंट सोलह यहाँ से आंसर आ रहा है। अगर मैं पहले वाले से देखता हूँ तो पहले वाले से भी आप देख सकते हैं। देखिए दो का भाग अगर मैं बत्तीस में देता हूँ तो कितना आता है, सोलह। सो ठीक है, दो का भाग बत्तीस में दो से डिवाइड करूँगा तो सोलह आएगा, पॉइंट ऐसे कैसे लगे रहेगा, तो जीरो पॉइंट सोलह आपका ऐसे कैसे आ गया, और ऐसे भी यहाँ पे भी वही आंसर आपका निकल के आ रहा है। तो ऑप्शन नंबर सी है वो आपको टिक करना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, रमेश के पिता की आयु उसके आयु के तीन गुने से तीन वर्ष कम है। यदि रमेश की आयु चौदह वर्ष है तो, तो उसके पिता की आयु ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है कि रमेश के पिता की जो आयु है उसकी आयु के तीन गुने से, तो यहाँ पे रमेश की आयु कितनी है, चौदह वर्ष है, ठीक है भाई। अब ये कह रहा है इसके तीन गुणे से, तो चौदह को तीन से गुणा करूँगा तो कितना हो गया, बयालीस, ठीक है। अब बयालीस तो किसकी आयु आ गई हमारे पास, रमेश की, ठीक है, उसके पिता की आयु उसकी आयु से, ठीक है, इतनी कम है। अब यहाँ पे बयालीस आ गया हमारे पास। अब ये कह रहा है कि तीन गुने से तीन वर्ष कम है, तो अगर मैं बयालीस में से तीन माइनस करूँगा तो कितना आएगा मेरे पास, उनचालीस आएगा। तो यहाँ पे मेरा उनचालीस कहाँ है, ये रहा, तो ये मेरा क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, राहुल एक मोबाइल है वो बारह हज़ार रुपये में ख़रीद कर उसे बारह हज़ार छः सौ रुपये में बेच देता है, ठीक है, आपने पढ़ लिया। तो उसने कितने प्रतिशत लाभ कमाया, तो लाभ प्रतिशत निकालने के लिए हमें सबसे पहले क्या निकालना होगा, लाभ। तो देखिए यहाँ पे कितना दिया गया था, बारह हज़ार, इसने बेच दिया भाई बारह हज़ार छः सौ में, तो कुल मिलाल छः सौ रुपये का उसको लाभ हो गया। सीधा सीधा आपको दिख रहा है कि छः सौ रुपये उसने ज़्यादा कमाए हैं, तो उसका लाभ क्या आ गया भाई, छः सौ रुपये, ठीक है। अब हमें परसेंटेज निकालना होता है तो हम क्या करेंगे, परसेंटेज का फॉर्मूला भी आप लिख लेना भाई, ये होता है लाभ बटा क्रय मूल्य इंटू सौ, ठीक है। जो भी परसेंटेज निकालते हैं हमेशा वो क्रय मूल्य पे ही निकाला जाता है। तो हम निकाल लेंगे भाई, छः सौ रुपये मेरा लाभ आ गया था, क्रय मूल्य था वो मेरा बारह हज़ार रुपये है, इंटू मेरे को सौ कर देना है। एक जीरो दो जीरो तीन जीरो, एक जीरो दो जीरो तीन जीरो कट गई, बारह को साठ में भाग दूंगा तो क्या आ गया पाँच, तो पाँच परसेंट मेरा क्या आ गया, लाभ आ गया। तो पाँच जो आंसर है मेरा पाँच परसेंट वाला वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन जो आपको दिया गया है, यहाँ पे क्या पूछ रहा है कि यदि ए और बी जो रेखा है वो समांतर है, ठीक है, ये बिल्कुल क्या है समांतर है, तो एक्स जो कोण है वो आपको मान ज्ञात करना है। तो यहाँ पे देखिए सिंपल सी हमने कई बार बात की है कि सबसे पहले हम जो रूल फॉलो करेंगे वो ये वाला करेंगे, सरल रेखा वाला, ठीक है। सरल रेखा जो होती है, ठीक है, उस पे बनने वाले सभी कोण कितने डिग्री के होते हैं, 180 डिग्री के होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इस कोण को यहाँ से लूँ मैं सबसे पहले, ठीक है, तो यहाँ पे अगर ये सरल रेखा, ये पूरी सरल रेखा पे मान लीजिए कि ये कोण कितने डिग्री का बन रहा है, 125 का, तो बाकी का ये जो कोण होगा वो हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मेरे को निकालना है ये कोण, इसको मैंने वाला वाई माना, ठीक है, तो वाई, ठीक है, प्लस 125 है ये मेरा बार, बराबर में कितना हो रहा है 180 हो रहा है, तब जाके 180 बन रहा है क्योंकि पूरा बनेगा तभी तो 180 बनेगा, ठीक है भाई। अब 180 में से अगर मैं 125 निकाल लेता हूँ, ठीक है, तो मेरे पास कितना निकलेगा, देखिए 10 में से 5 के तो कितना आ गया मेरे पास, 5 आ गया, और फिर यहाँ पे कितना बच गया, आठ में से, आठ में से नहीं सात बज गया, एक उधार दे दिया था, सात में से दो गए तो पाँच बच गया, तो पचपन डिग्री का कोण आ गया मेरा, मतलब ये डिग्री का मेरा क्या आना है, पचपन डिग्री का आ गया यहाँ पे वाला। अब दोस्तों ये कोण और ये जो कोण है मेरा, ये दोनों क्या है, संगत कोण है, क्या है भाई, संगत कोण है। और संगत कोण क्या होते हैं, एक दूसरे के बराबर होते हैं। तो जब ये कोण है मेरा, ये वाला यहाँ पे वाला जो यहाँ पे मैंने निकाला है 180 डिग्री वाला, तो ये जब पचपन आ गया तो जो एक्स कोण है वो भी मेरा कितने का आ जाएगा, पचपन डिग्री का ही आ जाएगा। तो इस प्रकार से कुल मिला के ये भी मेरा क्या आ गया, पचपन डिग्री का कोण आ गया। अब देखिए अगला क्वेश्चन है, बावन पत्तों की ताश में गड्डी में से रानी का पत्ता आने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। देखिए सबसे पहले आपको कोई भी ऐसा चीज़ पूछी जाती है ना प्रायिकता वाली, तो जो टोटल होता है वो आपको नीचे लिखना होता है। तो टोटल हमने लिख दिया कि बावन पत्ते होते हैं एक ताश में, बिल्कुल है। अब ये कह रहा है रानी का पत्ता आने की, तो रानी के चार पत्ते बन जाएंगे मेरे, तो चार बटा बावन हो गया, इसको मैंने काटा चार एकम चार और तेरह चौको बावन, तो एक बटा जो तेरह है वो मेरा आंसर हो जाएगा। तो एक बटा तेरह है और यहाँ पे चार बटा बावन भी दिया गया है, तो ये दोनों ही आंसर सही है, ठीक है। तो ये प्रश्न तो आपका बोनस का हो जाएगा, अगर इसमें आपको क्या है दोनों का आंसर करके बता देंगे आपको, ठीक है। बाकी आप टीचर से डिस्कस कर लेना स्कूल में कि सर इसका तो आंसर ये भी है, ये दोनों ही सही आ रहे हैं तो हम क्या करें, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पे English आपकी आ गई है। English में देखिए select the correct position passive from the given sentence, यानी कि पैसिव एक्टिव पैसिव जो होते हैं वो आपको पूछा जा रहा है यहाँ पे। The teacher is teaching English, ठीक है। अब इसका जो हम बनाएंगे तो यहाँ पे हम क्या बनाएंगे, टीचर is English का, तो यहाँ पे हम बनाएंगे, देखिए जो पैसिव वॉइस होता है उसकी जो ऑब्जेक्ट होता है उसको अपन क्या कर देते हैं भाई, सब्जेक्ट बना देते हैं, ये सबको पता है। तो यहाँ पे सब्जेक्ट English जो है वो सब्जेक्ट दो में बन रहा है मेरा, इन दोनों में बन रहा है, नहीं तो इन दोनों को तो काट दो। पहचानने की बात बता रहा हूँ, जल्दी से आपका आंसर आ जाएगा। अब English दो से स्टार्ट हो रहा है तो हम करेंगे भाई English is taught, ठीक है। English के बाद मैं क्या लगाऊंगा, हेल्पिंग वर्ब लगाऊंगा, English is taught by the teacher, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर सी है वो मेरा सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए is being taught लगाया है, is being taught लगाने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा क्या जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे ये हो गया मेरा पैसिव वॉइस का, हाँ। इसके बाद देखिए यहाँ पे, यहाँ पे एक चीज़ मैं देखता हूँ यार, यहाँ पे क्या आ रहा है, हम्म, यहाँ पे आपको एक पैसेज दिया जाएगा, ठीक है। एक बार आ, कोई क्वेश्चन अगर गलत हो तो एक बार आप देख लेना भाई, ठीक है, जल्दबाजी में। Read the passage carefully and attend the question, choose the correct answer. आपको दो से तीन परसेंट वो करने होंगे इस बेस पे। तो यहाँ पे देखिए last Monday annual function was celebrated in our school, many cultural active are perform by student, we like to ये वगैरह, ठीक है। यानी कि जो एनुअल फंक्शन है, यानी कि जो विदाई समारोह होता है वो आपने देखा होगा स्कूलों में चल रहा है अभी, बोर्ड परीक्षाएँ लगने वाली इसलिए, ठीक है। तो वो यहाँ पे चल रहा है, जिसको अपन वार्षिक उत्सव भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे पूरा दे दिया है। जब आप इसको पढ़ेंगे, पढ़ने के बाद आपको प्रश्नों का आंसर करना है। तो यहाँ पे देखिए choose opposite of the word roast from the given option. यहाँ पे ये जो वर्ड दिया गया है आपको, इसका अपोजिट आपको बताना है। इसका आपको क्या करना है भाई, विलोम शब्द बताना है। तो विलोम शब्द आप इसका बताएंगे रोस्ट का, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए अगर आप इसको पढ़ेंगे तो इसका जो विलोम शब्द निकल के आता है वो आता है हमारा बेड, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो हमारा क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा यहाँ पे, बेड मेरा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए अगर आप पढ़ेंगे इसको तो इसमें कहीं लिखा भी होगा many culture active perform by student sing dance on the group the E T C final topper student was the chief he also award the from the best performance, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा बेड वाला, ठीक है। अब तीसरा देखिए यहाँ पे जो अगला है मेरा, select the similar word of president, ठीक है। तो प्रेसिडेंट का जो मेरे को है वो क्या बताना पड़ेगा, आ, सही आंसर बताना पड़ेगा कि इसमें आ, सही कौन सा है, सेलिब्रेट जिसका सिमिलर, सिमिलर का मतलब होता है पर्यायवाची, ठीक है। क्या होता है भाई, पर्यायवाची। तो आपको पर्यायवाची बताना होगा प्रेसिडेंट का। तो यहाँ पे देखिए सेलिब्रेट है, परफॉर्म्ड है, कल्चर है और टॉपर है। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या हो जाएगा भाई, इसका आंसर हो जाएगा परफॉर्म्ड, ठीक है।
प्रेजिडेंट, ठीक है। प्रेजिडेंट का मतलब होता है परफॉर्म करना, प्रेजेंट करना किसी चीज़ को, किसी चीज़ को परफॉर्म करना, किसी चीज़ को प्रेजेंट करना, एक ही बात होती है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा मेरा, बी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, find the select correct use the conjunction but. अब देखिए यहाँ पे जो आपको वाक्य दिए गए हैं इनमें से सही आपको आंसर चुनना है जिसमें बट का उपयोग किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। He is rich but humble, वह अमीर तो है लेकिन ईमानदार है, दयालु है, अच्छा व्यक्ति है। तो इस प्रकार से इसको सही आंसर हो जाएगा ये वाला। नेक्स्ट देखिए, select the proper passive from the given sentence. We wanted sorry we watched a movie yesterday, यानी कि कल मैंने क्या किया, एक मूवी देखी। इसका क्या बताना हमें, पैसिव फॉर्म है वो पूछा गया है हमसे, ठीक है। तो वही करना है हमें। यस्टरडे है, यस्टरडे तो लास्ट में रहेगा मेरा, ठीक है। यस्टरडे मेरा कोई ऑब्जेक्ट से सब्जेक्ट नहीं बनाना मेरे को, तो यहाँ पे मूवी से बनाना है। तो a movie was watched by us yesterday, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो बी है वो हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये English हो गई। इसके बाद लास्ट हम देखेंगे यहाँ पे कौन सी वाली, हाँ ये वाली देखेंगे अपन, हिंदी वाली। अब हिंदी में देखिए कौन सा ट्रैफिक चिन्ह बताता है कि ये गाड़ी खड़ी, यहाँ गाड़ी खड़ी करना मना है। तो देखिए अगर पी लिखा हुआ है और उसके आगे क्रॉस लगा हुआ है, इसका मतलब पार्किंग मना है, सीधी सी बात है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो सी वाला है वो हमारा सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे एक आपको पोस्टर दिख रहा होगा, पोस्टर के लिए उपयुक्त वाक्य बताना है। ये जो पोस्टर दिख रहा है इसके लिए उपयुक्त वाक्य बनाना है। पोस्टर में आप देखेंगे कि यहाँ पे नल लगा हुआ है और नल से पानी निकल रहा है। अब देखिए जल ही जीवन है, पेड़ लगाओ धरती बचाओ, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, वन संरक्षण। तो अगर नल से पानी निकल रहा है और वो बह रहा है, इसका मतलब है जल ही जीवन है भाई, इसको बचाओ, जल को व्यर्थ में नहीं बहाना है। तो ऑप्शन नंबर ए है वो हमारा सही आंसर हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे एक आपको पैसेज दिया जाएगा, एक कहानी दी गई है, उसको पढ़ना है और तीन चार प्रश्नों के आंसर देना है। चित्र में आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे एक शेर और चूहे की कहानी आपने पढ़ी है कई बार, वो यहाँ पे पूछी गई है, ठीक है, आपको दिख रही है स्क्रीन पे। एक समय की बात है कि एक जंगल में एक शेर रहता था। एक दिन वह दोपहर के समय एक शिकार को खाने के बाद वह पेड़ के नीचे सो रहा था। तभी वहाँ पर एक चूहा आया। जब चूहे ने शेर को सोते हुए देखा तो उसकी मस्ती सूझी और शेर के ऊपर चढ़कर कूदने लगा, जिससे चूहे को बहुत मज़ा आ रहा था। चूहे की इस हरकत से शेर जग गया। वह गुस्से में दहाड़ कर उठा। उसने अपने एक पिंजे से चूहे को पकड़ लिया। चूहे ने अपने प्राणों की रक्षा के लिए शेर से भीख मांगी कि मुझे छोड़ दो, जब भी आपको ज़रूरत होगी तो मैं आपकी मदद करूँगा। ठीक है, पढ़ लिया आपने। अब देखिए पढ़ने के बाद इसके प्रश्नों के आंसर हम करेंगे। शेर के ऊपर चढ़कर कौन कूदने लगा? तो भाई सीधा सीधा है, शेर के ऊपर चढ़कर कौन कूद रहा था भाई? चूहा ही तो था यहाँ पे, ठीक है। हाँ, घर घर खरगोश हाथी तो था ही नहीं। इसके बाद देखिए शेर कहाँ सो रहा था? तो शेर पेड़ के नीचे सो रहा था। अभी अभी हमने पढ़ा यहाँ पे, ये यहाँ पे देखेंगे आप कि शेर थक के क्या कर रहा था, पेड़ के नीचे सो रहा था। खाना खाने के बाद देखिए शेर पेड़ के नीचे सो रहा था, ठीक है। बस सिंपल से हैं, आपको इसको करना होगा। चित्र देखकर हमें क्या सीख ले सकते हैं? हमें चोरी नहीं करनी चाहिए, किसी को भी अपने से कम नहीं समझना चाहिए, सत्य बोलना चाहिए, एकता में बल है। तो यहाँ पे चित्र को देख के हुए, ये जो चित्र है इससे हमें क्या सीख मिल रही है कि किसी को भी अपने से कम नहीं समझना चाहिए, सत्य बोलना चाहिए, एकता में बल होती है। तो ये एक प्रकार से क्या है, इसका आंसर आप खुद देंगे, क्योंकि ये आपके मस्तिष्क पे डिपेंड करता है कि आप इसका आंसर क्या देंगे, ठीक है। तो इस प्रकार का पेपर आपका रहने वाला है। हमने ये प्रश्न देख लिए, ये सारे प्रश्न आपको अच्छे से पढ़ लेना है। बाकी और भी प्रश्न जैसे जैसे आएंगे आपको करवा दिए जाएंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।